NAMASKAR, VS KITCHEN में आपका स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ paneer bhurji की Recipe. ये बहुत ही कम मसाले में और बहुत ही tasty डिलीशियस भुर्जी बनके रेडी होगी और इसे हम फटाफट 10 मिनट में बना के रेडी कर लेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने पैन ले लिया है और इसमें हम डाल देंगे 2 टेबलस्पून ऑयल। आप चाहे तो यहाँ पे देसी घी भी ले सकते हैं। और यहाँ पे 1 टेबलस्पून लिया है मैंने बटर। तो घी और बटर हमारे जो है मेल्ट हो गए थे, तो मैंने इसमें 1 चम्मच अदरक और 1 चम्मच लहसुन बारीक कटा हुआ डाल लिया। आप चाहे तो इसकी पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिए हैं 2 प्याज, इनको मैंने बारीक बारीक काट लिया है और इसे हम अच्छे से भून लेंगे तेल में। इसमें क्या है कि प्याज अच्छे से जो है बिल्कुल अच्छी तरह से भून जाना चाहिए, कच्चा प्याज नहीं रहना चाहिए। इस तरह से सौटे करते हुए हम इसे भून लेंगे। यहाँ पे गैस की फ्लेम आप फुल रखें जब आप प्याज को भूनें। तो लीजिए, प्याज हमने भून लिया है। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं हाफ कप शिमला मिर्च। इसको भी हम प्याज के साथ भून लेंगे इस तरह से। यहाँ पे गैस की फ्लेम फुल होनी चाहिए। तो देखिए, जो प्याज और शिमला मिर्च है हमारी अच्छे से जो है सॉफ्ट हो गई है और ये भुन चुकी हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने मसाले। अब हम इसमें डाल देंगे 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर और 2 टीस्पून डाला है मैंने धनिया और जीरा पाउडर। इसको मैंने दरदरा पीस लिया और हाफ टी स्पून डाला है हमने गरम मसाला। हम ये सारे मसाले डाल के इसको अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे आप गैस की फ्लेम को स्लो रख लें, क्योंकि ये मसाले हैं हमारे जलने नहीं चाहिए, पर अच्छे से बिल्कुल अच्छी तरह से भुन जाने चाहिए। तो यहाँ पे स्लो फ्लेम पे आप इसे इस तरह से चलाते हुए भून लें अच्छे से मसालों को। देखिए, आप देख पा रहे हैं मसाले जो हैं हमारे अच्छी तरह से भुन गए हैं। लगभग एक मिनट, एक से डेढ़ मिनट में हमारे मसाले जो हैं अच्छे से भुन चुके हैं। इनका कलर चेंज हो गया है बिल्कुल। अब हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। यहाँ पे मैंने 2 टमाटर लिए हैं, तो इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। यहाँ पे आप फुल फ्लेम कर दें गैस की और इस तरह से इसे मिक्स कर लें। और ऊपर से हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। मैंने 1 चम्मच नमक डाल दिया है और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके हम इसे पका लेंगे जब तक कि ये टमाटर का जो पानी है वो अच्छे से खुश्क ना हो जाए और ये तेल ना छोड़ दे।
तो लीजिए, आप देख पा रहे हैं टमाटर जो है अच्छे से हमारा गल गया है, बिल्कुल कुक हो गया अच्छे से, इसने ऑयल छोड़ दिया। तो यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मैंने यहाँ पे सिर्फ लाल मिर्च का यूज़ किया, आप चाहे तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। और हम ये Recipe बहुत ही कम मसाले में और बहुत ही tasty बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच पानी यूज़ किया है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी Recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा प्लीज़। तो लीजिए, मसाला हमारा रेडी हो गया। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ मलाई, आप चाहे तो क्रीम भी ले सकते हैं। यहाँ पे लगभग मैंने तीन चम्मच मलाई ली है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगातार एक मिनट तक चला लेंगे। ये मलाई डाल के जो हमारी paneer bhurji है बहुत ही क्रीमी और डिलीशियस भुर्जी बन के रेडी होगी। और इसे हम एक मिनट तक चलाएंगे इस तरह से। तो लीजिए, ये अच्छे से बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच पानी ऐड करा है, क्योंकि मैं ये सूख ड्राई वाली भुर्जी नहीं बनाऊंगी, थोड़ी सी क्रीमी और gravy वाली भुर्जी बनाऊंगी। तो यहाँ पे मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने हाफ कप पानी लिया है और इसे हम अच्छे से कुक होने देंगे। सिर्फ एक से डेढ़ मिनट लगेगा इसे। तो लीजिए, यहाँ पे हम ऐड करेंगे इसमें कसूरी मेथी। इससे क्या होगा कि भुर्जी का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। और इसे कर देंगे हम अच्छी तरह से मिक्स। और प्लीज़ साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपके पास मेरी रोज़ आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। तो देखिए, ये जो मसाला है, gravy है हमारी अच्छे से रेडी हो गई है। आप देख पा रहे हैं कितनी अच्छी हमारी gravy रेडी हुई है। तो इसमें मैं ऐड कर दूंगी paneer. paneer को मैंने यहाँ पे ग्रेट कर लिया है, आप चाहे तो paneer को इस तरह से क्रश करके भी डाल सकते हैं। तो हम ये मिक्स कर लेंगे। तो आप इसे फटाफट दस मिनट में breakfast में बनाएं या लंच में या dinner में, बहुत ही डिलीशियस हमारी Recipe बन के रेडी हो जाएगी। तो लीजिए, हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी हाफ कप पानी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे सिर्फ दो मिनट के लिए हम गैस की फ्लेम को स्लो करके इसके पका, पका लेंगे। तो देखिए, यहाँ पे जो हमारी paneer bhurji बिल्कुल रेडी हो गई है। कितनी फटाफट। ऊपर से मैं थोड़ा सा हरा धनिया डाल रही हूँ इस पर। आप चाहे तो यहाँ पे बटर भी यूज़ कर सकते हैं, मैं बटर इसको सर्व करते टाइम डालूँगी। तो लीजिए, गैस की फ्लेम कर दिया हमने बंद। तो मैंने इसको सर्व कर दिया है ऊपर से थोड़ा सा बटर डाल के। अगर Recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और मुझे अपने कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आप, हमारी आज की Recipe कैसी लगी। तो कल फिर मिलेंगे किसी और नई Recipe के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।